हेलो बच्चों, आज मैं आपको CD की हेल्प से teddy बेयर बनाना सिखाऊँगी। उसके लिए मैंने एक CD ली है और कुछ कलरफुल शीट ली है। सबसे पहले मैं इसमें एक CD से स्मॉल सर्कल ड्रॉ करूँगी और फिर इसको कट कर लूँगी। ये मैंने सर्कल कट कर लिया है। अब मैं इसके एयर कट करूँगी। पहले मैं ड्रॉ कर लेती हूँ। इस तरीके से ये मैंने ड्रॉ कर लिया है। इस तरीके से अब मैं इसको कट कर लूँगी। अब मैंने ये येलो शीट ली है। अब मैं इसको इस तरीके से फोल्ड करूँगी और इस एयर के बीच का जो बीच में लगाने के लिए इस तरीके से ये ड्रॉ करूँगी और फिर इसको कट कर लूँगी। तो इस तरीके से दो मेरे पास पीस ये कटे हुए आ जाएँगे। अब ये मैंने ये दूसरा पीस लिया है, इसको भी मैंने ऐसे डबल फोल्ड कर दिया है और इसके मैं इस तरीके से ही हैंड ड्रॉ करूँगी और इसको भी कट कर लूँगी। ये मैंने इसके हैंड कट कर लिए हैं और अब मैं ये वाली शीट पर इसका यहाँ का फेस कट करूँगी। उसके लिए देखो मैंने ये इस तरीके से एक सैंपल कट करके रखा है, क्योंकि आप डायरेक्ट कट करोगे तो वो इजी नहीं रहेगा। ये मैं आपको कट करने का तरीका बता देती हूँ। आपको इस तरीके से वाइट शीट लेनी है कोई भी और पहले उसका नीचे का पोर्शन इस तरीके से ड्रॉ कर लेना है। जब ये इस तरीके से ड्रॉ हो जाए तो उसके बाद हम ऊपर का इस तरीके से ड्रॉ करेंगे और इसको कट करें, इसको इस तरीके से। और जब हम इसको कट करेंगे तो ये सेम ऐसा ही आएगा। ये देखो, ये कट होने के बाद इस तरीके से आएगा। लेकिन मुझे वाइट नहीं चाहिए, मुझे ये इस तरीके का चाहिए, तो मैंने इसका एक फ्रेमिंग कट करके रख लिया है। आप चाहो तो एयर और फेस के लिए भी पहले फ्रेमिंग कट करके रख लो, बाद में फिर जिस शीट से आपको बनाना है उस शीट का ड्रॉ करके उस पर कट करो। ये मैंने इसको रख के ड्रॉ कर लिया, मैं इसे कट कर लूँगी। अब मैंने रेड कलर की शीट ली है, इसको डबल फोल्ड किया है और इसमें मैं हाफ हार्ट इस तरीके से ड्रॉ करूँगी। जब मैं इसे पूरा खोलूँगी तो पूरा हार्ट बनेगा। पहले मैं इसे कट कर लेती हूँ। जब मैं इसे कट कर लूँगी तो आपको इसको फिर खोल के दिखाती हूँ, पूरा आपका इजीली हार्ट प्रॉपर शेप में बन के आ जाएगा। ये देखो, ये मेरे को बीच में यहाँ पे लगाना है, इसलिए मैंने कट किया है। अब मैं टू स्मॉल सेम साइज के हार्ट कट करूँगी। ये मैंने टू रेड कलर के और एक ब्लैक कलर का हार्ट कट कर लिया है सेम साइज के। अब मैं इसकी आईज ड्रॉ करूँगी ऐसे ही। ये डबल मैं ऐसे फोल्ड कर लूँगी और उसके बाद मैं थोड़ा सा सेमी सर्कल लेते हुए इस तरीके से, आप चाहो तो गोल भी बना सकते हो, पर मैंने थोड़ा सा इस तरीके से इसकी आईज का जो लिया इस तरीके से शेप बनाया और मैं इसे कट करके आपको दिखाती हूँ। ये मैंने दोनों आईज कट कर ली है। अब मैंने ये पीस लिया है, इसको ऐसे फोल्ड किया है और अब मैं इसकी लेग्स बनाऊँगी इस तरीके से। ये मैंने दोनों इस तरीके से लाइन खींच ली है और अब मैं इसको ऐसे कट कर दूँगी। ये इधर से भी कट कर दिया और अब ये इधर से जुड़ा हुआ हिस्सा है, ये भी कट कर दिया। इस तरीके से ये दो लेग्स मेरे पास आ जाएँगी। अब मैं इसके यहाँ पे फ्रेमिंग के लिए ये बना रही हूँ, देखो। ये मुझे इस तरीके से चाहिए। उसके बाद मैं येलो वाली शीट पे बनाऊँगी, जो मुझे ओरिजिनल चाहिएगा। ये मैंने फ्रेमिंग के लिए बना लिया है। ये कट करके ऐसी शेप में आ जाएगा। ये देखो, ये इस तरीके से रख के ऐसा होगा। लेकिन मुझे वाइट नहीं चाहिए, मेरे को ये इस कलर में चाहिए तो मैंने इसको डबल फोल्ड किया इस शीट को भी इस तरीके से और इसको इस पर रख के अब मैं कट कर लूँगी ताकि दो पीस मेरे पास ये आ जाएँ। ये सारे पीसेस रेडी हो गए अब मैं आपको पेस्ट करना बताऊँगी। सबसे पहले हमें ये फेस लेना है। फेस के लिए फिर मुझे ये यहाँ पर फेविकॉल लगाकर पहले ये पेस्ट करना है इस तरीके से। ये पेस्ट हो गया है। अब मुझे ये इसके एयर लेने हैं और इनको इस पर पेस्ट कर देना है। अब इसके एयर मैं यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट कर दूँगी। दूसरा वाला इस साइड में इस तरीके से पेस्ट कर दूँगी। ये ब्लैक कलर का जो हार्ट मैंने कट किया था, वो इसके नोज़ के लिए कट किया था, ये मैंने पेस्ट कर दिया है। ये आईज मैंने ब्लैक कलर की जो कट की थी, इसमें स्मॉल टू पीस मैंने व्हाइट के इस तरीके से पेस्ट कर दिए थे। ये इसकी आईज हो गई है। अब ये हार्ट में इसके बीच में यहाँ पर फेविकॉल लगा के पेस्ट कर दूँगी, या फिर आप चाहो तो डबल साइड टेप की हेल्प से भी पेस्ट कर सकते हो। और इसको भी हम टेप से ही पेस्ट करेंगे, फेविकॉल से शायद ना हो ये पेस्ट। अब जो इसके हैंड कट किए थे वो यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट कर देंगे, एक इस साइड और दूसरा इस साइड। अब यहाँ पर इसके लेग्स इस तरीके से हम पेस्ट कर देंगे। ये इस तरीके से मैंने ये यहाँ पर ऐसे रख दिया, ये ऐसे पेस्ट कर दिया है। और अब मैं यहाँ पर इसको इस तरीके से दोनों साइड पेस्ट कर दूँगी। ये जो मैंने टू हार्ट कट किए थे रेड कलर के, वो मैं इसके लेग्स के यहाँ पर पेस्ट कर दूँगी इस तरीके से। अब मैं इसकी यहाँ पे एक बो ड्रॉ करके कट करूँगी। ये मैंने ब्लू और ऑरेंज कलर की बो कट की है, स्मॉल और बिग साइज़ की, और इसके ऊपर मैंने ऐसे पेस्ट कर दिया। और अब मैं यहाँ पर इसको ऐसे पेस्ट कर दूँगी। और मैंने ये स्मॉल हार्ट टू कट करे थे, वो मैं इसके यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट कर रही हूँ। और अब मैं इसका यहाँ पर रेड पेन से इस तरीके से ये इस तरीके से ड्रॉ करूँगी। आप चाहो तो पहले पेंसिल ड्रॉ कर लेना।
एक वाइट कलर का मैंने स्मॉल हार्ट कट कर लिया और अब मैं उसको बिल्कुल बीच में ऐसे पेस्ट कर रही हूँ। और ये स्केच, ब्लैक कलर के स्केच पेन से मैं इसकी ये फिंगर इस तरीके से ड्रॉ कर दूँगी। ये लाइंस ड्रॉ करनी है ताकि ये फिंगर जैसा लुक दे। इस तरीके से हमारा ये teddy bear ready हो गया है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। ये पीछे मैंने इसके यहाँ पे थ्रेड लगा दिया डोरी ताकि आप इसको हैंग कर सको। इस तरीके से आप भी इसको घर में डेकोरेशन के लिए बनाओ या फिर अपने फ्रेंड को गिफ्ट करो।